हलो फ्रेंड्स आप सभी का दी शहनवाज यूटूब चैनल पर स्वागत है तो देनिक यात्रियों के लिए काफी बड़ी ब्रेकिंग निउस लेकर आए हैं जी हां दोस्तों आप सभी को बता दें नई फाश मेमूर ट्रेन का संचालन बहुत चल सुरू होने जा रहा है जिसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है तो क्या ट्रेन नंबर रहेगा कब से लेकर कब तक ये ट्रेन चलेगी कितने कोश की फाश मेमूर ट्रेन रहेगी कह से लेकर कहां तक इस ट्रेंग का संचालन किया जाएगा सारी इन्फॉर्मेशन आप सभी को आज की इस वीडियो में हम देने वाल हैं गाड़ी संख्या 041-89 कानपुर सेंट्रल अलिगर जंगसन फाश मेमू पैसेंजर ट्रेन कानपुर सेंट्रल से 1 अगस 2024 को सुबा के 7 बचकर 15 मिनट पर अलिगर जंगसन के लिए प्रस्थान करेगी पनकी धाम 7 बचकर 33 मिनट एक मिनट के इस्टॉप के बाद रूरा 7 बचकर 54 मिनट एक मिनट के इस्टॉप के बाद जिंजग 8 बचकर 14 मिनट एक मिनट के इस्टॉप के बाद फफुंद 8 बचकर 30 मिनट एक मिनट के इस्टॉप के बाद भरतना 8 बचकर 54 मिनट एक मिनट के इतावा जंग्सन सुबा के 9 बचकर 10 मिनट 2 मिनट के इस टॉप के बाद शिकोहबाद जंग्सन 9 बचकर 48 मिनट 2 मिनट के इस टॉप के बाद फिरोजाबाद 10 बचकर 5 मिनट 2 मिनट के इस टॉप के बाद तुन्डला जंग्सन 10 बचकर 33 मिनट 2 मिनट के इस्टॉप के बाद हाथरस जंग्सन 11 बचकर 20 मिनट 2 मिनट के इस्टॉप के बाद अलीगर जंग्सन 12 बचकर 40 मिनट पर या पसिंजर ट्रेन पहुँच जाएगी अब बात कर लेते हैं गाड़ संख्या 041.90 के बारे में जो की अलीगर जंग्सन से 1 अगस 2024 को दोपहर के 1 बचकर 40 मिनट पर कानपुर सेंट्रल के लिए प्रस्थान करेगी हाथरस जंग्सन 2 बचकर 10 मिनट 2 मिनट के इस टौप के बाद टूनरला जंग्सन 3 बचकर 15 मिनट 2 मिनट के इस टौप के बाद फिरोजाबाद तीन बचकर 38 मिनट दो मिनट के इस्टॉप के बाद शीकोहबाद जंगसन साम चार बचकर 10 मिनट दो मिनट के इस्टॉप के बाद इतावा जंगसन साम चार बचकर 48 मिनट दो मिनट के इस्टॉप के बाद भरतना पांच बचकर दस मिनट दो मिनट के इस्टॉप के बाद फफुंद पांच बचकर पैंटीस मिनट एक मिनट के इस्टॉप के बाद जिंजक पांच बचकर पचास मिनट एक मिनट के इस्टॉप के बाद रूरा छे बचकर दस मिनट एक मिनट के इस्टॉप के बाद पनकी धाम छे बचकर चालिस मिनट एक मिनट के इस्टॉप के बाद कानपूर सेंट्रल साम के साथ बचकर पैंतालिस मिनट पर फार्ष मेमूर पैसेंजर ट्रेन पहुंच जाएगी दोस्तो अलिगर जंग्सन से कानपूर सेंट्रल और कानपूर सेंट्रल से अलिगर जंग्सन के बेच में नई फास मेमो ट्रेन का संचालन 1 अगस 2024 से लेकर 31 जनवरी 2025 तक 6 मैनों के लिए किया जाएगा इस ट्रेन में टोटल आठ कोश रहेंगे और हफ्ते के प्रतेक रविवार को इस ट्रेन का संचालन अलिगर जंगसन से कानपुर सेंट्रल और कानपुर सेंट्रल से अलिगर जंगसन के बीच में नहीं किया जाएगा यानि कि यह ट्रेन रविवार को दोनों तरफ से नहीं चला जाएगी फिलाल आप सभी को इस वीडियो में जो नई फास्ट मेमो ट्रेन सुरू होने वाली है इसकी समय साड़ी भी मिल जागी तो दोस्तों उम्मीद है आप सभी को यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को जरूर लाइक किजेगा लोगों तक शेर किजेगा और पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्स्ट्राइब को लिजेगा मिलते हैं आप सभी से एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जाए हीन जाए भारत